चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organisation special day, MCQ day, news of the day and PYQs। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें aman sir wifistudy, थोड़ा आपको PDF और लिंक मिल सके। और सेवन पी एम पर आपको वाईफाई स्टडी पर पूरा थ्योरी मिल रहा है, तो इसको भी आप यूटिलाइज करिए। टेलीग्राम चैनल पर ही लिंक आएगा। चलिए आज के दिन की शुरुआत करते हैं। आज है 20 फरवरी। आज के दिन ऑब्जर्व किया था world day of social justice, जिसका जो मेन एम है टू इरेडिकेट द पॉवर्टी है। और उसके अलावा जो है फुल एम्प्लॉयमेंट अगर मिलता है, सोशल इंटीग्रेशन सभी का होता है, तो डेफिनेटली पॉवर्टी, एक्सक्लूजन, अनएम्प्लॉयमेंट ये सब चीज़ें जो है कम होगी। इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1995 में वर्ल्ड समिट हुआ था सोशल डेवलपमेंट पे, जो कि कैम्पगन डेनमार्क में हुआ था। उसी के बाद से कैम्पगन डिक्लेरेशन हुआ और प्रोग्राम ऑफ एक्शन स्टार्ट किया गया, जिसमें 100 के अराउंड पॉलिटिकल लीडर्स थे जिन्होंने एक इनिशिएटिव लिया इस समिट में to fight against poverty and to provide full employment, stable life, safe society to everyone. चलिए देखिए महत्वपूर्ण सवाल पहला आप सभी के सामने, हाल फिलहाल में कौन से वाइस एडमिरल जो रिटायर हुए हैं और अपॉइंट किए गए हैं as a first national maritime security coordinator? तो आंसर है इस क्वेश्चन का जी अशोक कुमार। ध्यान रखिएगा ये वाइस एडमिरल जो जी अशोक कुमार जी हैं रिटायर हो चुके हैं इस पोस्ट से और अब अपॉइंट किए गए as a national maritime security coordinator. तो ये पहली बार इस पोस्ट पे एक अपॉइंटमेंट हुई है जो कि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल सेक्रेटेरिएट के अंडर होगी, जो कि हेड करते हैं national security adviser Ajit Doval. Important question है, पूछा जा सकता है। इससे पहले जो जी अशोक कुमार जी है वो vice chief of naval staff भी थे। और इम्पोर्टेंट ये भी है कि ये सेकंड पोजीशन है अगर हम इसके अंदर देखें, ठीक है, पूरा सिक्योरिटी काउंसिल के अंडर देखें, क्योंकि इससे पहले अगर फर्स्ट पोजीशन अगर देखी जाए तो वो एक मिलिट्री एडवाइजर पोस्ट की होती है, जो कि नेशनल मिलिट्री एडवाइजर पोस्ट होती है, ध्यान रखिएगा। और इस समय के current national military adviser post पे कौन है, ध्यान रखिएगा, अनिल चौहान है। एट करंट अगर देखा जाए इसकी मिलिट्री एडवाइजर की पोस्ट 2011 में इसको भी शुरुआत किया गया था। और ध्यान रखिएगा अभी ये शुरुआत की गई है national maritime security coordinator adviser की भी पोस्ट। चलिए देखिए महत्वपूर्ण सवाल आप सभी के सामने एक और, हाल फिलहाल में कौन सी मिनिस्ट्री है जिसने अप्रूव किया है कि ये न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम को जो है शुरू करने वाले हैं, सो that कि अडल्ट एजुकेशन का एस्पेक्ट भी जो है कवर हो सके। तो आंसर है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। ये अभी डिस्कशन जो हो रहे हैं बजट सेशन के ऊपर, उसी में ही कुछ डिस्कशन में कुछ प्रोग्राम्स के बारे बताया जा रहा है। तो इसमें से एक है न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम। देखिए भारत में लिटरेसी को प्रमोट करने के लिए तो बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं, लेकिन उसमें एक वन फैक्टर है इंपॉर्टेंट जो कि अडल्ट एजुकेशन का है। इसी को प्रमोट किया जाएगा इसमें कि अडल्ट एजुकेशन प्रोवाइड करनी चाहिए। तो न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम जो कि 22 से लेके 27 तक चलने वाला है, इसमें अडल्ट एजुकेशन का फैक्टर भी जो है ऐड किया जा रहा है। ये किसके तहत होगा? नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के तहत ही होगा। बजट सेशन अभी जो डिस्कशन हो रहा है उसी में इस सब चीज़ों पे डिस्कशन किया गया है। और इसका जो ऑब्जेक्टिव है फाउंडेशनल लिटरेसी और न्यूमेरिकेसी के साथ साथ जो है लाइफ के जो स्किल्स हैं उस पर भी डिस्कशन, जो कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में रिक्वायर्ड है। One of the example adult education है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें ये एक डिजिटल मोड में किया जाएगा, ऑनलाइन मोड में जितने भी वॉलंटियर रूप में जो है कर सकते हैं पार्टिसिपेट, वो कर सकते हैं। और पूरा वर्कशॉप होगा और ऑर्गेनाइज पैटर्न में face to face, face to face mode online जो होने वाला है उस प्रोसेस में जो है इसे प्रमोट किया जाएगा। चलिए देखिए महत्वपूर्ण सवाल, हाल फिलहाल में ए टू थ्री जो ऑनलाइन गेमिंग एप्लीकेशन है इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन घोषित किए गए? तो शाहरुख खान आप सभी जानते हैं, बहुत से ब्रांड्स के एम्बेसडर हैं और अब ए टू थ्री के भी जो है ब्रांड एम्बेसडर हैं, जो कि एक तरीके से जो है one of the famous Bharat में इस समय गेमिंग प्लेटफॉर्म है, क्योंकि इसके द्वारा बहुत सारे गेम स्टार्ट की गई हैं। जो फेमस वन है रमी है, जो फैंटेसी स्पोर्ट है, कैरम एंड पोल है, ये सब स्टार्ट किया गया है इसी A two three plate gaming platform के द्वारा। जो अभी जो शाहरुख खान जी को बनाया गया है ब्रांड एम्बेसडर, ये प्रमोट करने वाले हैं एक टैगलाइन, कैंपेन टैगलाइन होगी चलो साथ खेलें। ये कैंपेन टैगलाइन को ही प्रमोट किया जाएगा इनके द्वारा इसमें। चलिए देखिए महत्वपूर्ण सवाल बताइए, हाल फिलहाल में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी इनॉग्रेट किए हैं बायो सीएनजी प्लांट कौन सी सिटी में? तो आंसर है इस क्वेश्चन का इंदौर में। तो ये इनॉग्रेशन जो गोवर्धन के ऊपर बायो सीएनजी प्लांट का किया गया वो इंदौर मध्य प्रदेश में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू। तो ये एक पार्ट है स्वच्छ भारत मिशन अर्बन 2.0 का। ओवरऑल इसका जो विजन है वो ये है कि गार्बेज फ्री सिटी होनी चाहिए। डेफिनेटली अगर बायो सीएनजी प्लांट होगा तो डेफिनेटली जो सिटी है उसमें गार्बेज कम होगा। इस प्लांट में कैपेसिटी है कि 550 टन पर डे जो है सेग्रीगेट कर सकता है ऑर्गेनिक वेस्ट को, और अगर देखा जाए तो सेवनटीन थाउजेंड जो है kilogram per day of CNG का प्रोडक्शन भी कर सकता है, hundred ton per day of organic composite का प्रोडक्शन भी कर सकता है। तो डेफिनेटली इसका बेनिफिट बहुत होने वाला है। ये एक तरीके से प्लांट बेस्ड होगा जीरो लैंडफिल मॉडल पे, जो कि जो है इम्पोर्टेंट रहेगा और बेनिफिशियल रहेगा। मल्टीपल एनवायरमेंटल बेनिफिट्स हैं इसके, जैसे कि ग्रीन हाउस गैसेस रिडक्शन होगा, एमिशन रिडक्शन होगा डेफिनेटली, है ना। ग्रीन एनर्जी जो जो है ज़्यादा प्रोड्यूस कर पाएंगे और ऑर्गेनिक जो है कंपोजिट्स जो है उसका प्रोडक्शन रहेगा। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए महत्वपूर्ण सवाल, गवर्नमेंट के द्वारा जो है राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान को एक्सटेंड किया गया है कब तक के लिए? तो इकतीस मार्च बीस छब्बीस तक के लिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने के चांसेस हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा की जो वैलिडिटी है इस पूरे प्रोग्राम को, स्कीम को इकतीस मार्च बीस छब्बीस तक आगे एक्सटेंड कर दिया गया है। और इसका जो अभी और आगे लागत आने वाला है बारह हज़ार नाइन टू नाइन करोड़ के आसपास का लागत होगा। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा, एजुकेशन मिनिस्ट्री के द्वारा जो है इसमें जो है 1600 प्रोजेक्ट जो है और डाले जा रहे हैं सो that new phase में और कुछ बदलाव लाए जा सकें, है ना। और इस बार जो इस फेज़ में है स्ट्रेंथन करने की कोशिश की जाएगी नॉन एग्रीगेटेड यूनिवर्सिटीज़ को भी, कॉलेजेस को भी, और टीचिंग लर्निंग और लैंग्वेजेस पे भी जो है फोकस किया जाएगा। और जो स्पेसिफिक एडवांटेज रहेगी, स्पेसिफिक सपोर्ट मिलेगा किसके लिए, जेंडर इंक्लूजन के लिए, इक्विटी इनिशिएटिव के लिए, ये सब कुछ नए जो वर्ड्स हैं इस सेकंड फेज़ के स्टेटमेंट में लाए गए हैं। स्किल अपग्रेडेशन, इस सब पे फोकस किया जाने वाला है। तो स्टेट्स को भी सपोर्ट किया जाएगा, न्यू मॉडल डिग्री कॉलेजेस का कंसेप्ट भी लाया जाएगा। ये सब चीज़ें आपको इसमें देखने को मिल सकती हैं। चलिए देखिए महत्वपूर्ण सवाल, कौन सा कंट्री है जिसने अडोप्ट किया है इंडिया का यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस? तो ये नेपाल के द्वारा किया गया है। देखिए आप सभी जानते हैं नेशनल पेमेंट कॉर्पोरेशन का एक इंटरनेशनल आर्म जो है जिसको हम कहते हैं NPCI international payment limited NIPL के नाम से, इसने टाई अप किया है नेपाल के गेटवे पेमेंट सर्विसेज और मनम इन्फोटेक के साथ, जो कि नेपाल नेपाल में सर्विसेज प्रोवाइड कराता है। अगर मैं जीपीएस की अगर मैं बात करूँ, गेटवे पेमेंट सर्विसेज की बात करूँ, तो ये नेपाल में ऑथराइज पेमेंट के लिए ऑपरेटर है। और जो मनम इन्फोटेक है ये ये यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस के लिए ऑपरेटेबल है। और अब भारत का N P I C N I P L जो है इनके साथ टाई अप कर चुका है। कोलैबोरेशन का फ़ायदा ये होने वाला है कि ये real time person to person interaction हो पाएगा और एनपीसीआई और एनपीसीआई जो है इसमें नेबरिंग कंट्रीज़ को इन्वॉल्व करना चाहता है। कोविड नाइन्टीन के समय में ये जो है प्लेटफॉर्म नेपाल में बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गया, इसलिए इसका टाई अप अब हुआ है। चलिए देखिए महत्वपूर्ण सवाल, कितनी अफ्रीकन कंट्री है जिसको रेवोल्यूशनरी एमआरएनए टेक्नोलॉजी मिलने वाली है? तो ये अनाउंसमेंट हुई है छः। देखिए कोविड नाइन्टीन में अफ्रीकन कंट्रीज़ की मदद सभी कर रहे हैं, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन कर रहा है, लेकिन अगर उनको खुद के मेडिकल इक्विपमेंट्स या मेडिकल मेडिसिन प्रोडक्शन करने का मौका मिलेगा तो ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो इसलिए जो है छः अफ्रीकन कंट्री जिनका बेसिकली नाम याद रखिएगा, Egypt, Kenya, Nigeria, Senegal and South Africa और तुनेशिया है, ये छः कंट्रीज़ हैं जिनको इसमें डाला गया है, जो कि अपना खुद का इनको M R N A vaccine production का ट्रांसफ़र किया गया है। ठीक है, ये ट्रांसफ़र किस किस समय किया गया ध्यान रखिएगा, ये ट्रांसफ़र की अनाउंसमेंट की गई थी अभी ब्रूसल में सबमिट हुआ था, जिसमें यूरोपियन यूनियन अफ्रीकन यूनियन का सबमिट हुआ था, उसमें इसे ट्रांसफ़र का अनाउंसमेंट किया गया। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने भी जो है कुछ समय पहले ही इसका अनाउंसमेंट किया गया था कि अफ्रीका को M R N A technology transfer किया जा सकता है, और जिससे कि लो और मिडिल इनकम कंट्रीज जो है अपना खुद का प्रोडक्शन कर सकती हैं और कोविड नाइन्टीन से बचाव ले सकती हैं। चलिए देखिए एक और क्वेश्चन आप सभी के सामने, रिसेंटली कौन सी कंट्री है जिसने अपने कोविड नाइन्टीन के जो बॉर्डर कंट्रोल थे उन सभी को रिलैक्स किया है, यानी कि अब यहाँ पे आना जाना पॉसिबल हो पाएगा? जापान इसका आंसर है। Japan one of the economy है जो कि जूझ रही थी कोविड नाइन्टीन में, बहुत सारे जो है रिस्ट्रिक्शन लगाने के बाद इकोनॉमी का इशू पड़ा, लेकिन अब जापान ने इसे फ्री का आउट कर दिया है क्योंकि जापान में भी कंडीशन जो है नॉर्मल है, जैसे इंडिया में भी अब नॉर्मल है। नहीं तो अदरवाइज़ देखा जाए तो इतने सारे जो लोग हैं ये वेट कर रहे थे कि जापान में किस तरीके से कब ओपन होगा और ये स्टडी के लिए जो है आगे कंटिन्यू कर सकेंगे। दो साल तक का वेट किया है फॉरेन स्टूडेंट्स ने। जापान में वैसे भी एजुकेशन टूरिज्म बहुत ज़्यादा है, तो बेसिकली ये फ्री किया गया है। तो एक और क्वेश्चन देखिए, महत्वपूर्ण सवाल, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल फिलहाल में ट्विटर कंपनी के साथ किसके किसने टाई अप किया है to promote the tips feature in India? तो आंसर है इस क्वेश्चन का पेटीएम ने। देखिए ट्विटर के द्वारा जो है अपने जो इस पूरे प्लेटफॉर्म को मोनेटाइज करने के लिए टिप्स का इनिशिएट किया गया था। तो ट्विटर ने ये जो टिप्स जो फीचर है अनेबल किया था to monetize and to help to support the content creator जो भी ट्विटर पे जो है अकाउंट यूज़ करते हैं उन सभी के लिए कि सर्विसेज मिल पाए, मोनेटाइज हो पाए। तो इसमें पेटीएम ने भी जो है अब जो है इस, इनके साथ टाई अप कर लिया है ट्विटर के साथ, है ना। तो अब UPI, Paytm UPI, Paytm wallet, Paytm postpaid, ये सब जो सर्विसेज रहेंगी ट्विटर के लिए, ठीक है। उससे पहले इस प्लेटफॉर्म में क्रिप्टो करेंसी और रेजर पे जो है ये सब भी फैसिलिटेट कर रहे थे ट्रांजैक्शन को। तो ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। और इसका ना पहले जो है मई इक्कीस बीस इक्कीस में एक तरीके से एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे किया गया था टिप फीचर का, some some of the influencer के साथ, जितने भी थोड़े बहुत इन्फ्लुएंसर्स के साथ इसको बस एज अ एक्सपेरिमेंटल बेस किया गया था, वो सक्सेसफुल हो गया तो अब टाई अप बाकी सभी के साथ हो रहा है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है ये 18 ईयर के एज के जितने भी हैं उनका IOS और Android पे ये जो अवेलेबल होगा। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, महत्वपूर्ण सवाल। ये कन्नड़ा लिटरेचर के डॉक्टर चेनावेरा कनेवी जो है इनका निधन हुआ है किस एज में? तो आंसर है 94। देखिए जब ऐसे व्यक्ति का निधन होता है जो कि किसी अवार्ड से सम्मानित है तो उनका हमें बस नाम तो ज़रूर पता होना चाहिए। तो पहले तो इनके बारे में जान लेते हैं। ये जो कैनेवी हैं इनका निधन जो है हुआ है 94 की एज में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है। He was born in Humble in 18 June 1928। Important thing is कि इनको जो है साहित्य अकादमी अवार्ड मिला था किसके लिए? तो इनका एक वर्क था पोइट्री वर्क, 1981 में इन्हें जीवा ध्वनि के लिए जो है साहित्य अकेडमी अवार्ड से सम्मानित किया गया। इनके द्वारा पेन डाउन की गई है 15 books, compilation of poem, collection of essay and various other books, ये सब चीज़ें इनके द्वारा की गई हैं। और इन्होंने ग्रेजुएशन कर्नाटका से की और जो एमए भी जो है कर्नाटका से की है। और इनको एक नाम से जाना जाता है, सामान्यवाद्य कवि के नाम से भी इन्हें जाना जाता है, इस वजह से भी ये क्वेश्चन आ सकता है। क्विक पॉइंट देखिएगा, हाल फिलहाल में एंशिएंट बुद्धिस्ट टेम्पल डिस्कवर किया गया कहाँ पे? पाकिस्तान में।
कौन से देश के पीएम ने कंट्रीब्यूशन कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट कही है इंडिया के लिए? सिंगापुर। और उसके अलावा जो है इंडिया से किसने हेल्प मांगी है यूक्रेन के कन्फ्लिक्ट में? तो यूएसए ने इंडिया को भी इन्वॉल्व कर दिया है। चलिए, मैंने कल आपसे एक सवाल पूछा था, निम्नलिखित में से कौन सी लार्जेस्ट मैनमेड लेक है? सोनाली सिंह के द्वारा बिल्कुल करेक्ट आंसर, गोविंद वल्लभ पंत, है ना, आसान क्वेश्चन था। और दूसरा क्वेश्चन आज का देखिए, कमेंट बॉक्स पे बताइएगा, ब्रिटिशर्स ने फोर्स कल्टीवेशन मद्रास में जो करवाया था उसमें क्या ग्रो करवाया? ऐसे ही हर एक का है तो सभी का बता सकते हैं आप, मद्रास में क्या, बंगाल में क्या, पंजाब में क्या, डिटेल फॉर्म में कमेंट बॉक्स में डालिए। टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करिएगा, aman sir wifistudy daily ये वीडियो सिक्स ए एम पर World Affairs के वीडियो सेक्शन में आती है। और स्कॉलरशिप का लिंक आप यूटिलाइज कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा स्कॉलरशिप सत्ताईस को होने वाला है। ये कोड है लाइव अमन, आपको इसका लिंक स्कॉलरशिप टेस्ट के नाम से कमेंट बॉक्स पे मिला हुआ है, इसको लाइव अमन कोड को यूज़ करके एनरोल कर लीजिएगा और ये अपॉर्चुनिटी यूटिलाइज करिए। रिपोर्ट एंड विन का ऑप्शन अवेलेबल है। <clears throat> दोस्तों कोर्सेज आपके लिए सब्सक्रिप्शन के लिए अवेलेबल होते हैं। लाइव अमन कोड से आपको सिंगल सब्सक्रिप्शन में सब कुछ मिलेगा, सारी PDF, सारे टीचर्स की क्लासेस मिलेंगी, अनलिमिटेड एक्सेस होगा किसी भी एग्जाम में, चाहे वो कोई सा भी हो। आप निम्नलिखित में से कोई सा भी एग्जाम इसे ज्वाइन कर सकते हैं या इसके अलावा भी कोई भी unacademy पे एग्जाम अवेलेबल है प्रिपरेशन, तो लाइव अमन कोड से आपकी फ़ीस जो है कम हो जाएगी। कुछ भी फीस होगी उसमें डिस्काउंट्स आपको लाइव अमन से ज़रूर मिलेंगे, तो इस कोड को यूज़ करिएगा और यूटिलाइज़ करिएगा अपॉर्चुनिटी को। चलिए बाकी सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching.